नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं media today TV. गृह मंत्रालय की सुरक्षा लेकर भाजपा की आड़ में छुपी nupur शर्मा अब नपने वाली है। पैगंबर साहब का अपमान करने वाली इस भाजपा की जहरीली प्रवक्ता के अब बुरे दिन शुरू हो गए हैं। पैगंबर मोहम्मद साहब के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर Kolkata पुलिस ने nupur sharma को 20 जून को तलब किया है। भाजपा सरकार भले ही nupur sharma को संरक्षण दे रही हो, लेकिन दूसरे राज्यों की पुलिस ने nupur sharma को तलब करना शुरू कर दिया है। nupur sharma को पश्चिम बंगाल पुलिस की तरफ से नोटिस जारी कर दिया गया है। nupur sharma को पूछताछ के लिए Kolkata बुलाया गया है। बंगाल पुलिस ने केस दर्ज कर 20 जून को पुलिस के सामने हाजिर होने के लिए कहा है। बंगाल पुलिस के अलावा महाराष्ट्र के भिवंडी थाने की पुलिस ने nupur sharma को नोटिस भेजकर 13 जून को पूछताछ के लिए हाजिर होने के लिए कहा है। मुसलमानों की भावनाओं से खिलवाड़ करने वाली nupur sharma अब कानून के पीछे छिपने का प्रयास कर रही है। भिवंडी पुलिस के समन का जवाब देने के लिए nupur sharma ने अपने वकील को आगे कर दिया है। nupur sharma के वकील ने पुलिस के सामने हाजिर होने के लिए पुलिस से कुछ दिनों का समय मांगा है। वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक चेतन काकड़े ने मीडिया को बताया है कि nupur sharma के अलावा भाजपा से निकाले गए नवीन कुमार जिंदल को भी पुलिस ने तलब किया है। उधर मुंबई पुलिस nupur sharma के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की तैयारी कर रही है। मुंबई पुलिस ने 15 दिन के अंदर nupur sharma के खिलाफ उचित कार्रवाई करने के लिए कहा है। आपको बता दें, मुंबई में 300 मौलानाओं ने पुलिस कमिश्नर से मुलाकात की थी। इस मुलाकात में मौजूद मौलानाओं ने nupur sharma के खिलाफ मामला दर्ज किए जाने पर मुंबई पुलिस का आभार व्यक्त किया और जल्द से जल्द कार्रवाई की मांग की है। इस पर मुंबई पुलिस ने प्रोटोकॉल का हवाला देते हुए 15 दिन के अंदर उचित कार्रवाई करने का आश्वासन दिया था। अब मुंबई पुलिस ने nupur sharma से पूछताछ के लिए 25 जून को पुलिस के सामने हाजिर होने के लिए कहा है। लेकिन इससे पहले भिवंडी पुलिस ने 13 जून को nupur sharma को हाजिर होने के लिए कहा है। इसके अलावा बंगाल पुलिस ने 20 जून को nupur sharma को Kolkata पुलिस के सामने हाजिर होने के लिए कहा है। आपको बता दें, बंगाल में अभी भी लगातार nupur sharma के खिलाफ प्रदर्शन किए जा रहे हैं। लोग बीजेपी नेता की गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं। आज भी बंगाल में nupur sharma के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किए गए। प्रदर्शनकारियों ने रेल की पटरी पर पहुंचकर रेल रोकने की कोशिश की और जमकर नारेबाजी की और nupur sharma का पुतला भी जलाया। nupur sharma के खिलाफ लोगों का गुस्सा थमने का नाम नहीं ले रहा है। राज्य में लोगों के गुस्से को देखते हुए बंगाल पुलिस ने अब nupur sharma को Kolkata पुलिस के सामने हाजिर होने के लिए कहा है। अब देखना यह है कि बंगाल पुलिस nupur sharma के खिलाफ क्या कार्रवाई कर पाती है। अगर आपको न्यूज अच्छी लगे तो न्यूज को Like करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे media today TV चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यूज सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप मिलेंगे अगली खबर के साथ। शुक्रिया।